रामा उदित उदय गिरि मंच पर रघुवर बाल पतंग। बिकसि संत सरोज सब हरषि लोचन भृंग। लखन श्री रामचंद्र की जय। मंच रूपी उदयाचल पर श्री रघुनाथ जी रूपी बाल सूर्य के उदय होते ही सब संत रूपी कमल खिल गए और नेत्र रूपी भौरे हर्षित हो उठे। श्री राम। नृपन्ह केरि आसा निसि नासी नृप बचन नखत अवली न प्रकाशी। मानी महिप कुमुद सकुचाने कपटी भूप उलूक लुकाने। राजाओंकी आशारूपी रात्रि नष्ट हो गई। उनके वचनरूपी तारोंके समूहका चमकना बंद हो गया। अभिमानी राजारूपी कुमुद संकुचित हो गये और कपटी राजारूपी उल्लू छिप गये। भए बिसोक शोक भए बिसोक कोक मुनि देवा। बरिसहिं सुमन जनावहिं सेवा। गुरु पद बंदि सहित अनुरागा। राम मुनहि सन आयसु मागा। मुनि और देवतारूपी चकवे शोक रहित हो गये। वे फूल बरसा कर अपनी सेवा प्रकट कर रहे हैं। प्रेमसहित गुरुके चरणोंकी वन्दना करके श्रीरामचन्द्रजीने मुनियोंसे आज्ञा माँगी। सहजहिं चले सकल जग स्वामी। मत्त मंजु बर कुंजर गामी। चलत राम सब पुर नर नारी। पुलक पूर तन भई सुखारी। समस्त जगत्के स्वामी श्रीरामचन्द्रजी सुंदर मतवाले श्रेष्ठ हाथीकी-सी चाल से स्वाभाविक ही चले। श्रीरामचन्द्रजीके चलते ही नगरभरके सब स्त्री-पुरुष सुखी हो गये और उनके शरीर रोमांचसे भर गये। बंदि पितर सुर सुकृत सँभारे। जो कछु पुन्य प्रभाव हमारे। तो शिव धनु मृणाल की नाई। तोरहु राम गणेश गोसाई। उन्होंने पितर और देवताओंकी वन्दना करके अपने अपने पुण्योंका स्मरण किया। यदि हमारे पुण्योंका कुछ भी प्रभाव हो तो हे गणेश गोसाई श्रीरामचन्द्रजी शिवजीके धनुष को कमल की डंडी की भांति तोड़ डालें। रामहि प्रेम समेत लखी सखहि समीप बुलाय। सीता मातु सनेह बस बचन कहि बिलखाय। लखन श्रीरामचंद्र की जय। श्रीरामचन्द्रजी को प्रेमके साथ देखकर और सखियों को समीप बुलाकर सीताजी की माता स्नेह बस बिलख कर विलाप करती सी वो भैया वचन बोली।
सखी सब कौतुक देखन हारे, ज्यों कहावत हितु हमारे। को न बुझाए कहीं गुरु पाही, ये बालक अस हठ भल नाही। हे सखी, ये जो हमारे हेतु कहलाते हैं, वे भी सब तमाशा देखने वाले हैं। कोई भी इनको गुरु विश्वामित्र जी को समझा कर नहीं कहता कि ये बालक हैं, इनके लिए ऐसा हठ अच्छा नहीं है। जो धनुष रावण और बाणासुर जैसे जगत विजयी वीरों ने के हिलाए न हिल सका, उसे तोड़ने के लिए मुनि विश्वामित्र जी का राम जी को आज्ञा देना और राम जी का उसे तोड़ने के लिए चल देना। रानी को हठ जान पड़ा, इसलिए वे कहने लगी कि गुरु विश्वामित्र को कोई समझाता भी नहीं। रावण बान छुआ नहीं चापा, हारे सकल भूप करि दापा। सो धनु राज कुंवर कर देही, बाल मराल की मंदर लेही। रावण और बाणासुर ने जिस धनुष को छुआ तक नहीं, वे सब राजा घमंड करके हार गए। और और सब राजा घमंड करके हार गए। वही धनुष सुकुमार राजकुमार के हाथ में दे रहे हैं। हंस के बच्चे भी कहीं मंदराचल पहाड़ उठा सकते हैं। भूप सयानप सकल सिरानी, सके विधि गति कछु जाति न जानी। बोली चतुर सखी मृदुबानी, तेजवंत लघु गणय न रानी। और तो कोई समझा कर कहे या नहीं, राजा तो बड़े समझदार और ज्ञानी हैं, उन्हें तो गुरु को समझाने की चेष्टा करनी चाहिए। परंतु मालूम होता है राजा का भी सारा सत्य सयानापन समाप्त हो गया है। सखी विधाता की गति कुछ जानने में नहीं आती। यो कहकर रानी चुप हो गई। तब एक चतुर राम जी के महत्व को जानने वाली सखी कोमलवाणी बोली, हे रानी, तेजवान को देखने में छोटा होने पर भी छोटा नहीं गिनना चाहिए। कहे को अम्बज कहे सेंधु अपारा, सूस सुजस सकल संसारा। रवि मंडल देखत लघु लागा, उदय तासुत भुवन तम भागा। कहाँ घड़े से उत्पन्न होने वाले छोटे से मुनि अगस्त और वहाँ अपार समुद्र, किंतु उन्होंने उसे सोख लिया जिसका सूर्य सारे संसार में छाया हुआ है। सूर्यमंडल देखने में छोटा लगता है, पर उसके उदय होते ही तीनों लोकों का अंधकार भाग जाता है। मंत्र मरम लघु जासु बस विधि हरि हर सुर सर्व महामत गजराज कहो बस कर अंकुश सर्व। लखन से रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की जय, गोसाई तुलसीदास की जय, बोल भाई सब संतन की जय।